प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम से मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे इस चैनल पर। आप सभी का दिन प्रभु यीशु के नाम से बहुत ही आशीषित हो, मैं ऐसी कामना करता हूँ। और इसी प्रार्थना के साथ मैं आज का वचन आपके सामने रखना चाहूँगा, जो है दूसरा शमूएल की किताब उसके सत्रहवें अध्याय से। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो अबशालोम है, अबशालोम जो कि दाऊद का पुत्र है, वो स्वयं अपने पिता के विरुद्ध जो है विद्रोह करता है और वो दाऊद को पकड़ने की और उस पर विजय प्राप्त करने की कोशिश करता है। वो षड्यंत्र रचता है कि किस प्रकार से मैं दाऊद को हरा सकूं और उसके राज्य को अपने हाथ में लेकर स्वयं राजा बन बैठूं। तो जब वो दाऊद पर और उसकी सेना पर हमला करने की रणनीति बनाता है, तब वो अपने कुछ सलाहकारों से सलाह लेता है। तो वहाँ पर दो लोग होते हैं, जब आप उसे पढ़ेंगे दूसरे शमूएल की किताब उसका सत्रहवां अध्याय, वहाँ पर आप देखेंगे वहाँ पर एक व्यक्ति होता है जिसका नाम होता है अहीतोपेल। अहीतोपेल इस प्रकार से अबशालोम से कहता है कि तू बारह हजार पुरुषों को मुझे दे और मैं रातों रात चुपचाप दाऊद की छावनी में हमला करूँगा और उस पर विजय प्राप्त कर लूँगा। इसके अलावा वहाँ पर एक और व्यक्ति होता है जिसका नाम होता है एरिक हुसे। आप देखेंगे कि वो भी एक सलाह देता है और वो कहता है कि दाऊद तो एक योद्धा है, एक वीर है, वो इस तरीके से आम लोगों के साथ छावनी में मिंगल होकर रात नहीं बिताता। वो इतना केयरलेस नहीं है कि तुम उसे आसानी से जाकर मार लोगे और उस पर विजय प्राप्त कर लोगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि इन दोनों में से जो अहीतोपेल, जो पहला जो व्यक्ति होता है, उसकी सलाह बहुत ही अच्छी होती है और जो बिल्कुल सफल हो सकती है। लेकिन जब आप उस वचन को आगे पढ़ेंगे तो वहाँ पर इस प्रकार से लिखा है कि यहोवा ने ये ठाना था कि अहीतोपेल की, अर्थात उस पहले व्यक्ति की अच्छी सलाह को निष्फल कर दे। क्या लिखा है? यहोवा ने ये ठान लिया था कि अहीतोपेल की अच्छी सलाह को वो निष्फल कर दे और उसकी अच्छी सलाह देने के बावजूद भी अबशालोम और उसके जो लोग हैं उसकी उस सलाह को न माने, लेकिन वो दूसरी सलाह जो एरिक हुस-, हुसे ने दी उसे मान ले, क्योंकि वो अपने अभिषिक्त दाऊद को बचाना चाहते थे।
यहाँ पर एक बात हमें देखने को मिलती है कि जब अहीतोपेल को ये पता चलता है कि उसकी जो सलाह है वो नहीं मानी गई, लेकिन जो एरी खुश है उसकी सलाह को मान लिया गया, तब वो इतना ज़्यादा निराश हो जाता है, इतना ज़्यादा डिसअपॉइंट हो जाता है, उसे इतना बुरा लगता है, बहुत ज़्यादा वो अपने आप को कंडम्ड महसूस करता है कि वो अपने घर जाता है और अपने घर जाकर जो भी उसे काम निपटाने होते हैं, जो भी उसे आज्ञाएं देनी होती हैं, जो भी प्रॉपर्टीज़ का बंटवारा करना होता है, वो सब काम करता है। उसके बाद अपने कमरे में जाकर अपने आप को फांसी से लटका कर ख़त्म कर लेता है, वो सुसाइड कर लेता है। और उसके सुसाइड करने की वजह क्या है? वो डिसअपॉइंटमेंट, वो बुरा लगना कि उसको तवज्जो नहीं दी गई, लेकिन उसके जो अपोनेंट है उसको ज़्यादा तवज्जो दी गई, ज़्यादा महत्व दिया गया। और फाइनली हम देखते हैं कि वो अपने आप को फांसी पर लटका कर ख़त्म कर लेता है। आज पवित्र आत्मा हमें ये प्रकाशन देना चाहते हैं कि ऐसा ही कुछ हो सकता है कि आपके परिवार के अंदर हो रहा हो, जहाँ पर हो सकता है कि आपके बड़े भाई को आपसे ज़्यादा तवज्जो दी जा रही हो। हो सकता है आपके वर्क प्लेस पर ऐसा हो रहा हो जहाँ पर आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छी सलाह दे रहे हैं, बहुत अच्छा नॉलेज है आपको, बहुत अच्छा वर्क स्किल है आपके अंदर, बट स्टिल आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा है, किसी और को प्रमोशन मिल रहा है। तो कई बार शैतान आपको ऐसी अवस्था में डाल देता है जहाँ पर आप चीज़ों को इतना ज़्यादा सीरियसली लेने लगते हैं, अपनी हार को इतना ज़्यादा आप अपने ऊपर हावी होने देते हैं कि आप मरना स्वीकार करते हैं, आप सुसाइड की ओर अपने कदम को बढ़ाते हैं। तो परमेश्वर आज आपको यही सिखाना चाहते हैं कि अगर आप ऐसी स्थिति में पड़ें तो आपको क्या करना चाहिए, आपका रिस्पॉन्स कैसा होना चाहिए। तो इसका उत्तर यह है कि जैसा प्रभु यीशु मसीह ने किया, हम जानते हैं कि लोगों ने यीशु मसीह और बालजबूल, जो कि वो क्रिमिनल था, उसको ज़्यादा तवज्जो दी और लोगों ने चिल्ला चिल्ला कर ये विनती करी कि हमारे लिए उस बरअब्बा को, उस बालजबूल को छोड़ दो और यीशु को सूली पर लटका दो। यीशु मसीह देख रहे थे उन लोगों को जो चिल्ला रहे थे, जो ये डिमांड कर रहे थे कि मैंने इनमें से हज़ारों लोगों को चंगा किया, इनको मैंने रोटी खिलाई, इनको मैंने एक पिता की तरह प्यार किया, इनकी सेवा करी मैंने, लेकिन आज ये मुझसे ज़्यादा उस बरअब्बा को, उस क्रिमिनल को छुड़ाने के लिए बेताब है।
लेकिन यीशु मसीह इन सभी बातों से प्रभावित नहीं हुए, क्योंकि उनको अपने लक्ष्य को पूरा करना था, उनको अपनी बुलाहट को पूरा करना था। वो जिस कमीशन को पूरा करने के लिए आए थे वो कमीशन उन्हें पूरा करना था। और हम देखते हैं कि उन्होंने अंत में क्या कहा, जब वो क्रूस पर थे, उनके आखिरी शब्द ये थे कुछ कि हे पिता, तू इन्हें माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते ये क्या करते हैं। आज अगर हमसे भी कोई आगे बढ़ जाए या हमसे ज़्यादा किसी को तवज्जो मिले तो हमें उनसे चिढ़ना नहीं है, जलना नहीं है, द्वेष नहीं रखना है, लेकिन हमें परमेश्वर को धन्यवाद देना है कि परमेश्वर जो भी तू करता है उसमें हर एक बात मिलकर भलाई ही को उत्पन्न करती है। और आप इस तरीके के मानसिक विकारों से, निराशा से, डिसअपॉइंटमेंट से ऊपर उठकर परमेश्वर की उस टाइमिंग का आप वेट करें जो परमेश्वर ने आपके लिए रखी है। वो कहता है कि तुम मेरे हाथ के नीचे दीनता से, नम्रता से बने रहो, सब कुछ सहते रहो, क्योंकि एक समय आएगा जब मैं तुम्हें उठाऊंगा, मैं तुम्हें शिरोमणि बनाऊंगा। परमेश्वर का वचन कहता है कि अंत में मैं तुम्हारी आशा ज़रूर पूरी करूँगा। और अय्यूब की किताब में लिखा है कि भले ही तेरा भाग जो अभी छोटा है, लेकिन अंत में मैं तेरी बहुत बढ़ती ही करूँगा। Lord will secure your Lord. परमेश्वर आपके हक को बचा कर रखेगा, आपके हिस्से की चीज़ों को बचा कर रखेगा और सही समय में वो आपको उन्हें डिलीवर भी करेगा। इस वचन के द्वारा प्रभु आपको बहुत आशीष दे। आप इन वचनों को न सिर्फ सुनें लेकिन शेयर करें और विश्वास मानिए, जब आप परमेश्वर के वचन को शेयर करते हैं तो परमेश्वर आपके जीवन में बहुत सी ब्लेसिंग्स को रिलीज़ करते हैं। सबको जय मसीह की। आप सबका दिन आशीषित हो।